क्या अज़ाद भारत के इतिहास में भारती जैनता पार्टी की सरकार अब तक की सबसे असुरक्षित डरी हुई सरकार है? मैं सवाल पूछना चाहता हूँ प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी से कि आप क्या चाहते हैं? कि दो हजार चौबीस के लोकसभा चुनावों से पहले पूरा विपक्ष आपके तमाम आलोचक वो तमाम पत्रकार जो आपसे सवाल पूछने हैं वो सब जेल चले जाएं? ना कोई ताकत ना कोई अदावत और चाहिए पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहिए तेरे बोल पर अंकुछ नहीं डाल सकते हैं वो खिलाबाज़ाद है तेरे आज मैं आपसे क्यों कह रहा हूँ आप समझ गए होंगे जैसे कि आप जानते हैं कि सेशन स्कॉर्ट ने राहूल गांधी की जो सजा थी उसे खत्म करने से मना कर दिया जैसे कि आप जानते हैं कि सूरत के एक निचली अदालत ने कुछ दिनों पहले उन्हें दो साल की सजा सुनाई थी क्यों सुनाई थी क्योंकि उन्होंने मोदी सरनेम पर एक टिपणी की थी जी हाँ और उसी के चलते सेशन्स कोर्ट में इसके खिलाफ राहूल गांधी ने अपील की थी अगर राहूल गांधी आज जी जाते तो उनकी सांसदी बहाल हो जाती यानि MP पद फिर से बहाल हो जाता है जैसे कि आप जानते हैं कि लोकसभा ने तुरंत उनकी जो सांसदी ये वो खारिच कर दिया और यही नहीं उन्हें घर से भी बाहर निकाल दिया आप लगातार देख रहे हैं दोस्तों कि विपक्ष के निताओं पर लगातार निशाना साधा जा रहा है और आज जो मेरे कारक्रम का विशा यही है कि क्या 2024 से पहले भारतिय जंता पार्टी विपक्ष के तमाम नेताओं को जेल में भेज दिना चाहती है और मैं क्यों कह रहा हूँ, इन चेहरों पर गौर कीजे राहुल गांधी, तेजस्वी यादव, अर्विंद के जिवाल, उधव ठाकरे, मम्ता बैनर जी एक एक करके एक एक लाइन में सब के बारे में राहुल गांधी के खिलाफ क्यों क्यों क्योंकि राहुल गांधी प्रधानमंत्री नारेंद्र मोदी की कमजोर नब्स अडानी पर लगातार हमला बोलते हैं, आरेसिस पर हमला बोलते हैं, पीछे नहीं हटते हैं तेजस्वी यादव, इनसे जो खुनना से वो तो बहुत पुरानी हैं, याद कीजे, 1990 क्यानवे में लालकृष्ण अडवानी रध्यातरा लेकर निकले थे, और लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री ते बिहार के दंगा ना भड़कने पाए, इसलिए उन्होंने रध्यातरा को बिहार से पहले रोग दिया था, और अडवानी को गिरफ्तार कर लिया था तीसरा चहरा, उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे ने हिमाकत ये की, कि उन्हें भारतिय जनता पार्टी का पिछलग्गू बनके काम करते रहना चाहिए था, मगर उद्धव ठाकरे ने NCP और कॉंग्रेस के साथ गठबंधन किया, क्योंकि वो चाहते थे कि शिवसेना की अरव से व्यक्ती मुख्यमंत्री बने, बेजेपी ने उन्हें माफ नहीं किया, ये फैसला कर लिया कि उन्हें ने इस्तनाबूद कर देंगे और किया भी, अब उनकी पार्टी उनकी नहीं है, छुनावी सिंबल उनका नहीं है, अरविन केजिवाल, अरविन केजिवाल के पहले मंत्रियों को जेल में डाला, और अब अरविन केजिवाल को CBI ने बुलाया है, और क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि अरविन केजिवाल राश्ठिय स्तरपर उन्हें चुनावती दे सकते हैं, बात यहां नहीं रुखती है, अरविन केजिवाल ने हाल ही में मंत्री नरेंद्र मोदी नडड़ा और पूरा का पूरा जो भारती जन्ता पार्टी का कुन्बा था उनके रहते इन्होंने पश्चिम बंगाल में ने पटकनी दी जाहिर सी बात है कि इन्हें भी नेस्तनाबूद किया जाएगा राहूल गांदी की सजा जिस तरह से दुबारा बाहाल की गई है उसे पता चल रहा है कि विपक्ष लोकतंत्र को लेकर किस तरह की असहिश्णुता भारती जन्ता पार्टी में मैं आज राहूल गांधी को जो सजा मिली है उनकी सजा को जो बहाल किया गया है या बरकरार रखा गया है उसकी बारे में आपसे दू-तीन सवाल पूछना चाहता हूं वो जो भाशन था जिसके अंदर राहूल गांधी ने मोदी सरनेम को चोर से जुड़ा था मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं उसके अंदर राहूल गांधी कि लोगों पर हमला बोल रहे थे ललित मोदी, नीरव मोदी और प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी इन में से कुछ तो OBC है भी नहीं और सबसे बड़ी बात उस पूरे भाशन में राहूल गांधी सिर्फ और सिर्फ भरश्टाचार पर हमला बोल रहे थे तो ऐसे में ये कैसे कहा जा सकता है कि राहूल गांधी OBC पर हमला बोल रहे हैं है कि नहीं? दूसरी बात, जिस पूर्णेश मोदी ने उन्हें चुनौती दी थी अदालत में जिसके चलते हैं उन्हें सजा सुनाई गई है क्या पूर्णेश मोदी तमाम जो मोदी हैं इस देश के उनकी नुमाइंदगी करते हैं? बिलकुल नहीं करते हैं तो कैसे ये सजा दी जा सकती थी? और बड़ी बात इन तीन में से कुछ तो OBC भी नहीं है तो फिर ये OBC का अपमान किस तरह से बताया जा सकता है? तो एक तरह से कहा जा सकता है कि राहुल गांधी को जो सजा मिली और उसे बरकरार रखा गया उसको लेकर लगातार सवाल किये जा रहे हैं और इन सवालों के जवाब किसी के पास नहीं है मगर एक बात समझ आ गई है कि दोहजार चौबीस से पहले एक-एक करके तमाम लोगों को जेल में डाला जाएगा मुझे ऐसा लगता है कि अगला नंबर अरविंद केजरिवाल का है क्योंकि CBI उनसे पूछताच कर चुकिए इसलिए दिल्ली की सियासत में एक जवर्दस भूचाल आने वाला है और उसका सर पंजाब में भी पड़ेगा क्योंकि पंजाब में भी आमाद्मी पार्टी की सरकार है मगर दूसरी तरफ क्या हो रहा है दोस्तु दूसरी तरफ भारती जनता पार्टी की रुदाली जारी है प्रधा मंत्री आए दिन अपनी सभाव में कहते है कि ये लोग मेरी कबर खोदने की बात करते है ये लोग मुझे एक एक दो दो किलो गालियां देते है और उसी के चलते मुझे उर्जा मिलती है यानि की विक्टिम कार्ड खेलना है किसी को सीखना है तो बीजेपी की तरह सीखे बीजेपी की तरह खेले अपनी तरफ से आप लगातार विक्टिम कार्ड खेलते हैं और विपक्ष पर लगातार निशाना साथते हैं सिर्फ राजनीतिक विपक्ष की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आलोचकों की भी बात कर रहा हूं, मैं आक्टिविस्स की बात कर रहा हूं, और सबसे अजीब और गरीब बात ये है कि अनरगल तरीकों से लोगों को फसाया जाता है, मसलन रोना विलसन, आक्टिविस्स रोना वि अक्टिविस्स तीन-तीन सालों से जेल में पड़े हुए है एक की मौत भी हो गई और यही नहीं अदालत में बाकाइदा कुछ लोगों को रिहा भी किया कि कोई प्रमाणी नहीं थे कोई सुबूत ही नहीं थे बेवजा आतंकवाद की धाराओं में उन्हें बंद कर दिया गय जो अपने आपमें कितने दुख की बात है अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ हाल ही में करनाठक की एक राली में भाजपा के अध्यक जेपी नड़डा ने आप जानते हैं क्या कहा था उन्होंने कहा था कि प्रधान مंतरी नरेंद्र मोधी का आशिरवाद करन की जनता को मिलता रहे इसलिए मैं आपसे वोट मांगने आया हूँ सरल शब्दों में कहा जाए कि अगर करनाटक ने भारतिय जनता पार्टी को वोट नहीं दिया चो केंद्र सरकार की तरफ से जो मदद मिल रही है वो मदद नहीं मिलने वाली है जेपी नड़ा कोई रह चलते छुड़ भहिया नेता नहीं है जेपी नड़ा एक पार्टी के अध्यक्ष है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जेपी नड़ा ने जो बात अपनी राली में कही इसे मैं धमकी ना मानू तो क्या मानू बताईए क्या एक पार्टी के अध्यक्ष को ये बात कहना शुभा देता है जहां वो खुले आम एक मन से ये कह रहे हैं कि भई अगर आप चाहते हैं कि प्रधान मंत्री का आशिरवाद मिले तो वोट दीजिए सबसे पहली बात प्रधान मंत्री का आशिरवाद क्या होता है प्यदेश के प्रधान मंतरी हैं। उम्र के लिहाज से तो कई ऐसे करनाटक के वोटर्स होंगे जो प्रधान मंतरी से बड़े होंगे। 80-90 साल के होंगे। तो क्या प्रधान मंतरी उनको भी आशिरवाद देंगे। कहने का क्यारत है दोस्तों, मैं क्यूं आपको जेपी नडडा की बात सुना रहा हूं और आखिर क्यूं इसे अपने कारकरम की शीरशक से जोड़ के देख रहा हूं क्यूंकि जेपी नडडा ने जो बात कही ना किसी भी सूरत में लोकतांत्रिक नहीं है उसके जरीए सिर्फ और सिर्फ लोकतांत्रिक मूल्यों को कुछलना है और इसके लाव़ कुछ नहीं याद कीजिए, बिहार गए थे जेपी नडडा उन्होंने क्या कहा था कि हम चाहते हैं कि क्षेत्रिय दल धीरे-धीरे खत्म हो जाएं ताकि हर जगा बीजेपी का पर चमो क्षेत्रिय दलों को खत्म करनी की बाद जेपी नडडा कर रहे थे बिहार के अंदर क्यूं? और सबसे बड़ी बात ये क्या देश के संगी धाशे फेडरल स्ट्रॉक्चर के लिए ठीक है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ दोस्तों इस देश में कई क्षेत्रिय दल है त्रिणमूल कॉंग्रिस है बीजू जनता दल है शिवसेना है डीमक, AI, डीमक है अकाली दल है हरे की अपनी जरूरत है हरे की अपने माइने है हरे की अपनी एहमियत है हर पुलिटिकल पार्टी का अपना रंग है और आप जानते हैं इन में से कई पुलिटिकल पार्टी जो क्षेत्री लोग है या उस राज्ज के लोग है उनकी उम्मीदों की नुमाइंदगी करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ऐसे में क्या उन क्षेत्री दलों को खत्म कर देना चाहिए जेपी नड़ा साब ऐसा कह क्यों रहे है क्या ये सोच लोकतांत्री कही जा सकती है देखकती है दोस्तों यही इनकी सियासत है हकीकती है कि 2014 से जबसे लोग सकता में आये है तब से लेकर अब दलक इन लोगों ने देश की सीरत सूरत सब को बदल दिया है आज मैं एक बहुत बड़ी बात कहने वाला हूँ अगर 2024 में किसी चमतकार से भारतिय जनता पार्टी सत्ता से चली भी जाएगी न तब भी जो नुकसान भारतिय जनता पार्टी की सियासत ने इस देश को किया है न उससे उबरने में हमें सालों लग जाएंगे आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ किस तरह का युवा तयार किया जा रहा है हमारे परिवारों में किस तरह का माहौल बनाया जा रहा है अगर परिवार के अंदर कोई विपक्षी पार्टी का समर्थन करता है तो उससे परिवार के सदस्यों की ही लड़ाई हो जाती है बाप और बेटे में लड़ाई हो जाती है भाई और भाई में लड़ाई हो जाती है दोस्तों में लड़ाई हो जाती है जो लोग बच्पन से अच्छे तगड़े दोस्त है अब वो जानी दुश्मन बन गए हैं क्यूं? क्योंकि एक कॉंग्रेस का समर्थक है और एक मोदी जी का ये है वो संस्कृती जो पिछले 9 साल के राज ने इस देश मिलाई है और मैं बात करना चाहता हूँ बेरोजगार युवाओं की मैं पूछना चाहता हूँ इन बेरोजगार युवाओं को क्या दिया गया है मुझे बताईए ना क्या दिया गया है जिन तीन लोगों ने अतिक एहमत को मारा वो ड्राग आडिक्स थे अपराधी थे एक पर पॉक्सों का केस चल रहा था तीनों को किसी तरह से ब्रेनवाश करके उनकी बेरोजगारी का फाइदा उठाकर किसी अद्रिश ताकत ने अतिक एहमत को मरवा दिया अतिक एहमत खुद दुर्दान्त था खुद आपराधी के तिहास था मुद्दा वो नहीं है मुद्दा ये है कि यही हाल देश के युवा का भी है आज की तारीक में इस युवा के अंदर इस कदर जहर भरा जा रहा है कि वो सड़क पर उतर कर लिंच करता है वो उन लोगों को गालिया देता है जो उसके धर्म से नाता नहीं रखता है उसके अंदर एक डर पैदा किया जा रहा है कि हिंदू खत्रे में है उसके अंदर डर पैदा किया जा रहा है कि अगर राहूल गांदी या कॉंग्रेस सब्ता में आ गई तो मुखलों कर आ जा जाएगा मज़ाद नहीं कर रहा हूँ ऐसी बाते होती हैं वाटसाप ग्रूप्स में इस तरह का दुश्परचार चलता है विपक्ष के खिलाफ उन लोग के खिलाफ जो भारती जन्ता पार्टी की सोच से इत्तिफाख नहीं रखते आज मैं आपसे यही बताने आया हूँ कि अगर विपक्ष को खत्म कर दिया जाएगा तो ये लोकतंत्र सिर्फ और सिर्फ एक शलावा बन के रह जाएगा और इसके लावा कुछ नहीं और हमें इस तरह की हरकतों पर गौर करना पड़ेगा ये जो कारवाई को अंजाम दिया जा रहा है विपक्ष की खात्मे का इससे हमें बचना पड़ेगा क्योंकि फिर हम अपनी आवाज ही नहीं बुलंद कर पाएंगे क्योंकि मीडिया का हाल तो आप जानते ही मीडिया पूरी तरह से भाजपा का पिछलगू है और ऐसे में विपक्ष है जो अपनी शर्तों पर आपकी आवाज उठाता है या मेरे जैसे एका दुक्का पत्रकार हैं की ने मगर हमें भी आंटिनाशनल बता दिया जाता है मगर मैं अपने माइनों को समझता हूँ अपने आवाज के माइनों को समझता हूँ इसलिए मेरे कारकरम का नाम है बोल के लबाजाद है तेरे इसलिए अपने बोल के जरीए मैं आपके मुद्दों को उठाता हूँ शाहे इसकी लिए आपकी तरफ से मुझे गालियाएं क्यों न पढ़ती रहें मैं इस मंच पर यह हमेशा करते रहूँगा अब इसार शेर्मा को दीजे अजासत नवस्कार